जय श्री कृष्ण दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक में। मैं हूँ आचार्य Sandhya Saxena. आप सभी का स्वागत है। भगवान श्री गणपति महाराज आप पे और आपके परिवार पे बहुत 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 कृपा करें। आप सब लोग खुशहाल रहें। इसी कामना के साथ मैं आपका आज का वीडियो स्टार्ट करने जा रही हूँ। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ग्रैंड Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल जो मेरा चैनल है और माँ लक्ष्मी आध्यात्मिक ज्योतिष चैनल जो मेरा दो चैनल है, दोनों को लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिएगा। आज मैं आपको एक चीज़ बता रही हूँ। अक्सर मेरे पास लोग कहते हैं कि दीदी कोई ऐसा तरीका बताओ जिससे मैं बहुत पैसे वाला, बहुत अमीर बन जाऊं। बोलते हैं ऐसे लोग मेरे पास बहुत आते हैं कि जल्दी पैसा कमाने के, अच्छा पैसा कमाने का कोई रास्ता है क्या? जैसे कि मेरा शोरूम नहीं चलता है दीदी, मेरी दुकान नहीं चलती है दीदी, मेरा ये नहीं होता दीदी, मैं नौकरी करता हूँ पर मुझे प्रमोशन नहीं मिलता है दीदी, इंक्रीमेंट नहीं लग रहा है दीदी, पाँच साल हो गए, दस साल हो गए, हम बहुत परेशान है दीदी, हमारा काम नहीं हो रहा। यानी कि पैसे को लेके बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कुछ लोग और कहते हैं कि दीदी क्या करें, नहीं हो पा रहा है। तो देखो ऐसा होता है, <coughs> अगर आपको पैसे को लेके दिक्कत है तो एक पौधा होता है, उसको अपने घर में रखने से फायदा होता है। ये वास्तु के हिसाब से बता रही हूँ। एक पौधा होता है, उस पौधे को अगर आप अपने घर में रखेंगे, इसको money ट्री भी कहा जाता है फेंग शुई में, और ये चुंबक की तरह पैसा खींचना शुरू करता है और आपके घर को भर देगा। चुंबक की तरह आपके घर में पैसे को भरना शुरू कर देता है। इस पैसे को खींचने के लिए ही इस पेड़ का बड़ा महत्व होता है। ठीक है, हरे रंग की इसकी पत्तियां होती हैं, चौड़ी चौड़ी सी होती हैं और ये हरे रंग का फैला फैला सा पौधा होता है। आपको फोटो भी देंगे स्क्रीन पे, तो आप देख लेना। आपको बस नर्सरी पे जाके इस वाले पेड़ की मतलब डिमांड करनी है कि हमको ये वाला पेड़ चाहिए, तो आपको ये पेड़ मिल जाएगा। तो चुंबक की तरह कैसे पैसा खींचता है वो मैं आपको बताती हूँ। इस पेड़ का नाम क्या है वो भी बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ग्रैंड Maa Laxmi Jyotish चैनल और Maa Laxmi Jyotish चैनल दोनों मेरे चैनल हैं, उसे लाइक कीजिए, Subscribe कीजिएगा। तीसरी बात, मैं कोई ज्योतिष तांत्रिक नहीं हूँ, मैंने आपसे पहले भी बोला है, मैं कोई तांत्रिक या बाबा नहीं हूँ। मैंने आपसे कहा है मैं एक एस्ट्रोलॉजर हूँ, ज्योतिष हूँ। तो अगर आपको जब तक गहन समस्या ना हो आप मुझे कॉल और मैसेज मत करना। अगर बहुत ज़्यादा मुसीबत आ जाए तो ही आप मुझे मैसेज कीजिएगा eight one two six four seven six three double nine पे। किसी कारण से अगर आपका मैसेज मैंने नहीं देखा, क्योंकि मुझे डेली सात आठ हज़ार लोग मैसेज करते हैं यूनिवर्स से, तो आप क्या करेंगे, जो भी मेरा सब नया वीडियो पड़ता है पूरे दिन में पहली बार, उस पर आप कमेंट कर देंगे कमेंट बॉक्स में अपने लास्ट की पाँच डिजिट लिख देना कि ये पाँच डिजिट है मेरे नंबर की, आपने मेरा नंबर अभी तक चेक नहीं किया है तो हम चेक करके आपको बता देंगे। लेकिन रिपीटेड मैसेज मत कीजिएगा क्योंकि बहुत से लोगों की बहुत आदत ख़राब पड़ गई है। उनको मैंने देखा है, एक बार रिप्लाई कर दो, वो फिर से कुछ और पूछने के लिए रिप्लाई कर दो मतलब एक ही बात को पूछते रहेंगे, मेरा बॉयफ्रेंड नहीं आ रहा है, लड़कियाँ बहुत परेशान, मेरा बॉयफ्रेंड नहीं आ रहा, एक उपाय बता दो, फिर दूसरे दिन वेरी नेक्स्ट डे फिर मैसेज कर देंगे, फिर हमने चेक किया, अब मैं क्या करूँ, मेरा बॉयफ्रेंड नहीं आ रहा, मैं परेशान हूँ, मुझे रात को नींद नहीं आई, आज उसने फ़ोन नहीं किया, आज ऐसा ऐसा हो गया, आज वैसा हो गया, आज उसने मुझे ऐसा बोल दिया। अरे भैया जो पूजा बताइए उसे कर लो, लेकिन परेशान ना करो, क्या करूँ, समझते नहीं है लोग। तो बार बार रिपीट मैसेज ना कीजिए क्योंकि और लोगों को भी चांस मिलना चाहिए। अगर आप ही ये मैसेज हम पढ़ते रहेंगे तो जो बेचारे सच में परेशानी में है उनके मैसेज कैसे पढ़े जाएंगे, ठीक है। तो आज मैं आपको बता रही हूँ। और हाँ, जिन लोगों ने भी ऑर्डर किया है सामान को, पेमेंट किया है, वो नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस पे nine zero two seven eight double two eight four zero पे रिसिप्ट को व्हाट्सअप कर देंगे, जो भी आपने सामान के लिए मुझे किया है। और जिनको और सामान चाहिए होगा वो सामान करके मुझे मैसेज कर देंगे nine zero two seven eight double two eight four zero पे, तो मैं उनको सामान भेज दूँगी। जिनको सामान मिल गया है ठीक है, जिनको नहीं भी मिला है तो मैंने चार फरवरी तक के सबके सामान निकाल दिए हैं, दस फरवरी तक के तेरह तारीख तक निकल जाएंगे, ठीक है। तो अब मैं आपको बता रही हूँ कि एक ऐसा पौधा जिस पौधे से आपको मिलता है लाभ, वो कौन सा पौधा है, तो उस पौधे को क्या बोलते हैं, अब मैं उसके बारे में ही आपको बताऊंगी। तो आपको चले जाना है सीधे नर्सरी, नर्सरी जाओ और नर्सरी में बोलना हमें क्रसूला का पौधा चाहिए। किसका? क्रसूला। क्रसूला का जो पौधा होता है इसे money ट्री भी कहते हैं। क्रसूला का पौधा यानी money ट्री होता है, जिसका रंग हरे रंग का होता है, मखमली सी इसकी पत्तियां होती हैं, फैलदार चौड़ी चौड़ी होती हैं। इसको आप गमले में भी लगा सकते हैं, आप इसे ज़मीन में भी लगा सकते हैं, ठीक है। और इसको कहीं पे भी लगाया जा सकता है घर के अंदर। एक तो ये आपके घर में पॉजिटिविटी लेके आता है, इस पेड़ की खासियत क्या है, ये आपके घर में पॉजिटिविटी लेके आएगा। और दूसरा ये है कि ये आपके घर में पैसे को खींचना शुरू करता है, तो आपके घर में पैसा लाने शुरू कर देता है, नकारात्मक ऊर्जा को ये ख़त्म कर देता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि <clears throat> ये पेड़ जो है ये खुद ही ज़मीन से नमी को खींच लेता है, तो इसको आप अगर दो दिन में एक बार भी पानी डालेंगे, तीन दिन में एक बार भी पानी डालते हैं, भर देते हैं, तो इसमें चलता है। और जितने ज़्यादा, कम से कम पाँच की संख्या में, यदि आप पाँच की संख्या में, तीन की संख्या में, सात की संख्या में, नौ की संख्या में ये पेड़ ला के लगाते हैं, ये जैसे वो होता है ना कमल होता है, कमल के पेड़ की तरह होती हैं इसकी पत्तियाँ। जैसे कमल नहीं होता, एक कमल का होता है। अब कमल की पत्तियाँ आप खिला दीजिए तो कमल कैसे होता है, आपने अपनी कॉपियों में देखा होगा, बुक्स में देखा होगा, बस वैसे ही होता है, बस इसकी पत्तियाँ ग्रीन होती हैं। क्रसुला आप इसे लेके आइए और इसको आप अपने घर में ईशान कोण में लगाएंगे। कहाँ लगाएंगे? या तो आप इसे ईशान में लगाओगे या इसे नॉर्थ में लगाओगे। यानी कि अगर आपने गमले में लगाया है, डायरेक्शन नॉर्थ की रखना। क्यों? क्योंकि कुबेर देवता की डायरेक्शन भी कौन सी होती है? नॉर्थ की होती है, और वो पैसे के ही देवता हैं। <coughs> एक बार पहले भी बताया था, पैसे की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो तो घर में कुबेर देवता भी रखो, लेकिन नॉर्थ डायरेक्शन में, मतलब उनको नॉर्थ की दिशा में बैठाना है। उनका फेस कहाँ रहेगा? साउथ में रहेगा, यानी दक्षिण में रहेगा। तो ये भी आप लगा लीजिएगा, इससे आपको फ़ायदा होगा और ये आपके घर में धन संपदा को बढ़ाने का काम करता है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बहुत ज़्यादा पैसा कमाओ और खुशहाल रहो। सारे घर में सामान लेके आओ, सारी लग्जरीज बटोर लो, इस एक ही जीवन मिला है, खुश रहा करो। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। भगवान श्री गणपति महाराज आप सब पे।